आज साथियों मैं वुमेन शक्ति गोल्ड के बारे में जानकारी दे रहा हूँ, जो एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। नारी के संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए रामबाण आयुर्वेदिक औषधि व टॉनिक है ये, जिसको आप स्वस्थ रहकर अगर इसका उपयोग कर रहे हैं तो हजारों नहीं लाखों बीमारियों से बच जाएंगे और आपका शरीर हमेशा स्वस्थ रहेगा, ऊर्जावान रहेगा, निरोग रहेगा। इसमें जो निर्माण सामग्री पड़ी हुई है, जो अपना वुमेन शक्ति गोल्ड बना है, उसमें जो जो औषधियां पड़ी हुई हैं उसका मैं नाम बता रहा हूँ। अशोक की छाल, आंवला, सौंठ, लोधरा, गिलोय, गोखरू, कचनार की छाल, चिकनी सुपारी, अजवाइन, शतावरी, अश्वगंधा, हरड़, अर्जुन की छाल, विदारी कंद, मुक्ता, इतनी सारी औषधियां पड़ी हुई हैं। और इनके जो अलग अलग लाभ हैं उनके बारे में भी आपको डीपली जानकारी देने जा रहा हूं और इसको ध्यानपूर्वक सुने और कुछ पॉइंट नोट भी कर सकते हैं, क्योंकि एक प्रोडक्ट महिलाओं के संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए बनाया गया है। श्रद्धा जी ने ऐसा इसको तैयार करवाया है कि महिलाएं संबंधित जितनी भी शारीरिक समस्याएं होती हैं, संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए इसको बनाया गया है। जैसे कि इसमें अशोक की छाल मिली हुई है, उसका क्या क्या लाभ है। <clears throat> Ashok के पेड़ की छाल में अनगिनत फायदे हैं। कई रिसर्च में खुलासा हुआ है कि अर्जुन के पेड़ में कसुआरिनिन नाम का एक रासायनिक घटक पाया जाता है। इसके कारण शरीर में कैंसर की कोशिकाएं फैल नहीं पाती हैं। जिन महिलाओं को स्तन कैंसर की जो प्रॉब्लम होती है, अगर लगातार वुमेन शक्ति गोल्ड का सेवन कर रहे हैं तो इसका खतरा कम हो जाता है। जो एक कोशिकाओं का जो विकास होता है, जिससे अनियंत्रित होकर कैंसर की कोशिकाएं डेवलप होती हैं, उनको वुमेन शक्ति गोल्ड में पड़ा अशोक का छाल रोक देता है, डेवलपमेंट को कम कर देता है। तो ये बहुत ही कारगर प्रोडक्ट है।
और इसमें एक और विशेषता है, क्योंकि इसमें अशोक की छाल का भी उपयोग किया गया और इसके फूल का भी उपयोग किया गया है। त्वचा का सा, रंग साफ करने में सहायक है। जैसे अशोक के फूल के अर्क में फ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं। यह तो त्वचा को जवा बनाए रखने में, दाग धब्बे को हटाने और त्वचा के रंग को साफ करने में मदद करते हैं। जिन लोगों के त्वचा पे, स्किन पे दाग धब्बे रहते हैं, इनका कलर फेयर रहता है, उसके लिए बहुत ही कारगर है वुमेन शक्ति गोल्ड। और अशोक की छाल पीरियड में होने वाले भयानक दर्द और पेट में होने वाली ऐंठन को कम कर देती है। जिन लोगों के पीरियड के समय अधिक दर्द रहता है, पेट में दर्द ऐंठन रहती है, मरोड़ रहती है, उसके लिए वुमेन शक्ति गोल्ड बहुत ही लाभदायक है और बहुत कम समय में रिजल्ट आ जाते हैं, क्योंकि ये बढ़े हुए बात को नियंत्रित करती है। इसलिए ये मानसिक धर्म के दौरान पेट में दर्द और ऐंठन को कंट्रोल करने में मददगार है। इसमें जो अशोक की छाल होती है तो इसमें बहुत ही कारगर होती है, ऐंठन दर्द को एक सप्ताह के अंदर ही मेंटेन कर लेती है। और जिन लोगों को जैसे कि लिकोरिया, जिसे आम बोलचाल की भाषा में वाइट डिस्चार्ज बोलते हैं, ये समस्या महिलाओं के साथ अक्सर होती है। आयुर्वेद के अनुसार लिकोरिया कफ दोष के असंतुलन के कारण, यानी कफ दोष जो होता है उसका असंतुलन के कारण ये समस्या पनप जाती है। अगर इसका वुमेन शक्ति गोल्ड का आप उपयोग कर रहे हैं तो किसी भी तरह की लिकोरिया की शिकायत हो, 12 से 14 दिन में मेंटेन होना चालू हो जाती है। लेकिन लगातार 3 से 4 सिरप पिला दिए जाएं तो हमेशा के लिए मेंटेन हो जाती है। और अगर किसी के लिए ल्यूकोरिया में अगर रिकमेंड कर रहे हैं वुमेन शक्ति गोल्ड, तो उस महिला को चावल बिल्कुल बंद करवा दें, चावल का खासकर परहेज और तले हुए आइटम का। और इस वुमेन शक्ति में सौंठ जो पड़ी हुई है उसके लाभ समझें। हृदय को स्वस्थ बनाए रखने के लिए अत्यंत ही आदर्श औषधि है।
ये हाइपर टेंशन को कम करती है। सौंठ हमारे शरीर में रक्त को पतला करती है, जिससे शरीर में, शरीर के रक्त में ब्लॉकेज नहीं आते हैं और दिल का दौरा पड़ने से सुरक्षा प्रदान होती है। अगर वुमेन शक्ति को जो महिला लगातार सेवन कर रही है, बिना किसी परेशानी के स्वस्थ रहते हुए, तो उसका हृदय हमेशा मेंटेन रहेगा, कभी भी उसकी धमनियां ब्लॉकेज नहीं होंगी, कभी भी दिल का दौरा उसको नहीं पड़ सकता है। और वुमेन शक्ति में जो लोधरा की छाल पड़ी हुई है, ये भी बहुत ही कारगर औषधि है। जिन जिन लोगों के पेट का एसिड बनने लगता है, पेट पेट का एसिड कम करने में बहुत ही ये सहायक होती है। महिलाओं के यौन में होने वाले अल्सर के इलाज में बहुत ही लाभकारी लोधरा की छाल होती है। और महिलाओं के अंडाशय में सिस्ट द्रव से भरी थैली बनने लगती है, जिससे महिलाओं में बांझपन और त्वचा से जुड़ी समस्याएं बन जाती हैं। उनके उपचार के लिए इसमें मिली हुई लोथरा की छाल बहुत ही कारगर है। जिन महिलाओं के सिस्ट बनने लगता है, जिससे क्या होता है, पीरियड टाइमली नहीं आता है, टाइम ओवर हो जाता है, उन महिलाओं के लिए ये बहुत ही कारगर है। और जिन इसी कारण लगातार अगर सिस्ट रहता है, इन्फेक्शन हो जाता है और जो अंडे बनते हैं वो डैमेज होने लगते हैं और इसी से एक चॉकलेटी फ्लूइड बनने लगता है, जिससे महिलाओं में बांझपन हो जाता है। अगर आप वुमेन शक्ति का प्रयोग कर रहे हैं स्वस्थ रहते हुए भी, तो ये बांझपन जैसी समस्या आपके शरीर में कभी भी पनप नहीं सकती है। और इसमें मिला हुआ है जो गोखरू, उसके बारे में भी संक्षेप में बताते हैं। गोखरू महिलाओं में पीसीओडी को ठीक करने में फायदेमंद माना जाता है। यह बांझपन का सबसे बड़ा कारण माना जाता है। इतना ही नहीं, गोखरू पीरियड में होने वाले दर्द को भी कम करने में फायदेमंद है। साथियों, जो वुमेन शक्ति गोल्ड में गोखरू का प्रयोग किया गया है, इसका एक बहुत ही बेहतरीन लाभ यह है कि जिन महिलाओं के अत्यधिक पेन होता है, उसको मेंटेन करने के लिए, और अगर किडनी संबंधित कोई दिक्कत बन रही है, जैसे किडनी में इन्फेक्शन वगैरह, पेशाब ज़्यादा आना, उस चीज़ को भी मेंटेन करता है। किडनी के लिए गोखरू बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसी प्रकार एक और बहुत ही बेहतरीन औषधि इसमें मिली हुई है, जिसका नाम कचनार की छाल है। कुछ लोगों को भूख कम लगती है, जिससे अनेक को शरीर को पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं, जिससे उन्हें कमज़ोरी व थकान, दुर्बलता का सामना करना पड़ता है। लेकिन जो कचनार की इसमें छाल पड़ी हुई है, लीवर के लिए टॉनिक है, टॉनिक का कार्य करता है और आपकी भूख बढ़ाता है, जिससे आप स्वस्थ आहार का भरपेट सेवन करके पर्याप्त पोषण प्राप्त कर सकते हैं। जो महिलाएँ शरीर में कमज़ोर हैं, जिनका स्वास्थ्य सही नहीं रहता है, भूख नहीं लगती है या खाया हुआ खाना शरीर में नहीं लगता है, उन लोगों को आप शक्ति रिकमेंड कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन लाभ मिलेगा और समय से उनका शरीर भी डेवलप हो जाएगा, भूख भी लगेगी, थकान भी नहीं रहेगी, चिड़चिड़ापन भी नहीं रहेगा, कमर दर्द भी नहीं रहेगा और मसल्स का किसी भी प्रकार का पेन नहीं रहेगा। और वो सभी महिलाएँ जिन्हें मासिक धर्म के दौरान अधिक ब्लीडिंग होती है, जिन महिलाओं की अधिक ब्लीडिंग होती है, वे इस, वे इस समस्या से निपटने के लिए कचनार का उपयोग करती हैं। कचनार मासिक धर्म के दौरान ब्लड सर्कुलेशन को कंट्रोल करता है। जिन महिलाओं को अत्यधिक ब्लड आ रहा है, जो इसमें कचनार की छाल मिलाई गई है, जिस महिला के अत्यधिक ब्लड आ रहा है पीरियड के समय, वो कंट्रोल रहता है, कंट्रोल के बाहर नहीं जाता है और ये समस्या हमेशा के लिए मेंटेन हो जाती है। जिन महिलाओं के अधिक ब्लड आता है पीरियड के समय, उन लोगों को आप ये रिकमेंड कर सकते हैं। इसी प्रकार एक और औषधि मिली गई है जो अर्जुन की छाल है। हाई ब्लड प्रेशर की समस्या को दूर करने में अर्जुन की छाल की काफी मददगार होती है। जिन व्यक्तियों को ब्लड प्रेशर हाई रहता है, अगर वुमेन शक्ति गोल्ड का सेवन करवाया जाए तो बहुत ही लाभ मिलता है, क्योंकि यह कोलेस्ट्रॉल को कम करने में और लिपिड ट्राइग्लिसराइड जो बढ़ने लगता है उसको स्तर को घटाते हैं। और लिपिड ट्राइग्लिसराइड जब बॉडी में बढ़ता है तभी बीपी बढ़ना चालू होता है और शरीर भी अनियंत्रित होकर वजन बढ़ना चालू हो जाता है। उस स्तर को ये घटाता है। इसके सेवन से रक्त प्रवाह का अवरोध दूर होता है, जो हमारा ब्लड सर्कुलेशन होता है वो मेंटेन होता है और जिससे हृदय रोग जैसी समस्या नहीं पनप सकती है। ये धड़कन और सूजन आदि को दूर करने के साथ स्ट्रोक के खतरे को भी कम करती है। ऐसी समस्या से भी बचाती है कि आपको हार्ट संबंधित कोई भी दिक्कत नहीं पनप सकती है। इसके बाद एक बहुत ही बेहतरीन औषधि और पड़ी है जिसका नाम है बिदारी कंद। जिन महिलाओं के खून की कमी से शारीरिक विकास रुक जाता है, बहुत सी ऐसी महिलाएं मिलती हैं, बच्चियां मिलती हैं जिनकी शरीर की ग्रोथ रुक जाती है, तो ऐसे व्यक्तियों को भी आप वुमेन शक्ति गोल्ड रिकमेंड कर सकते हैं। खून की कमी से शारीरिक विकास रुक जाता है तथा इंसान जल्दी थक जाता है। ऐसे लोग हमेशा रोगग्रस्त रहते हैं। ऐसे में बिदारी कंद जो पड़ा हुआ है उसके उपयोग से खून की कमी दूर होती है और शरीर स्वस्थ रहता है। जिन्हें भी, चाहे वो बच्चियां हों या महिलाएं हों, जो भी हैं, अगर इसका सेवन कर रही हैं तो शरीर का हर तरह से विकास होगा, हेल्थ डेवलप होगी, गलत कोलेस्ट्रॉल भी नहीं बनेंगे, हार्ट संबंधित दिक्कत भी नहीं होगी और हमेशा शरीर स्वस्थ रहेगा। एक और इसमें बहुत ही बेहतरीन औषध पड़ी है जिसका नाम मुस्तका है और इसको ये अधिकतर लोग मोथा नाम से जानते हैं। एक रिसर्च के अनुसार मोथा का प्रयोग मानसिक धर्म की अनियमितताओं को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। जिन महिलाओं का मासिक धर्म रुक रुक के आता है, ऐसी समस्या से निजात पाने के लिए मोथ-, मोथा बहुत ही लाभकारी है। साथियों, जो वुमेन शक्ति गोल्ड में मुस्तका पड़ा हुआ है, तो जिस महिला के पीरियड रुक रुक कर आता है उसको अगर इसका सेवन करवाया जाए लगातार तो ये समस्या हमेशा के लिए मेंटेन हो जाएगी। और मैंने एक नहीं, हज़ारों महिलाओं को स्वस्थ किया है, क्योंकि जो इसमें कचनार की छाल पड़ी हुई है, वो किसी के यूट्रस में गांठ हो, यूट्रस में सूजन हो, उसको भी बहुत जल्द कवर करती है। तो वुमेन शक्ति गोल्ड जो बनाया गया है, अगर इसको अलग अलग समस्याओं पर अगर देखा जाए तो इसकी कीमत बहुत कम है। अगर इसकी कीमत पाँच हज़ार भी रख दी जाए तो भी कम रहेगी, क्योंकि जो इससे लाभ लिए गए हैं, वो लाभ बिना ऑपरेशन सही नहीं होते हैं। चंद कितनी महिलाओं का मैंने जीवन इससे बचाया है और स्वस्थ बनाया है। आप लोग भी इसकी अच्छी नॉलेज करें, इसकी पीडीएफ पढ़ें और जो भी चीज़ ना समझ में आए उसको पूछ भी सकते हैं समय समय पर। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को स्वस्थ करें, क्योंकि मैंने देखा है कि 95 परसेंट महिलाओं में लकोरिया की शिकायत पाई जाती है और कई महिलाएँ इसको छुपाती रहती हैं, समाज में नहीं बताती हैं। ऐसी महिलाओं को लगातार समस्या बना रहने से, बने रहने से यूट्रस में इन्फेक्शन हो जाता है, यूरिन यूरिन के रास्ते में इन्फेक्शन हो जाता है। एक समय के बाद बात इतना इन्फेक्शन बढ़ जाता है कि ऑपरेशन तक आ जाती है। और कई बार मैंने देखा है इतना भयंकर इन्फेक्शन हो जाता है, जिनको यूट्रस का कैंसर भी हो जाता है। उसके बाद एक ही चारा होता है कि ऑपरेशन के बाद में यूट्रस को निकालना, बच्चेदानी को निकालना। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसका ऐड करें, लोगों को बताएँ, विधिवत तरीके से इसकी जानकारी बताएँ, जिससे लाखों सैकड़ों लोगों की जान बच सकती है और वो लोग स्वस्थ होके आप लोगों को दुआएँ भी देंगे।